hello friends, मैं आदित्य और आपके अपने YouTube channel Always Study में आप सभी का स्वागत करता हूं। टॉपिक वही चल रहा था, भौतिक विज्ञान से संबंधित सामान्य ज्ञान, पार्ट ये 26 है। आपके इसमें लगभग अभी 10 या 12 पार्ट और आएंगे, क्योंकि ये लगभग 6 से 700 क्वेश्चन का सीरीज लिया गया है। और जितने भी ये सारे क्वेश्चन आपको दिए जा रहे हैं, यकीन मानिए ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके बोर्ड एग्जाम प्लस जो है कंपटीशन एग्जाम के लिए है। हर साल इन सारे क्वेश्चनों में से 2-4 क्वेश्चन तो ज़रूर फंसते हैं, ठीक है। यकीन के साथ मानिए, क्योंकि मैंने ये सीरीज ऐसे बनाई है, ये पाँच से छः सौ क्वेश्चन का जो ये सीरीज चल रहा है, ये क्वेश्चन जितने भी हैं कहीं ना कहीं आपको हर साल किसी ना किसी एग्ज़ाम में किसी न किसी जो है सेट में आपको देखने को मिलेंगे। तो इसलिए ये क्वेश्चन सारे एक बार ज़रूर आप लोग देखिए। चलिए अब हम लोग देखते हैं अपना आगे। उससे पहले चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट और शेयर, ये तीनों चारों चीज़ें आप कर दिया करिए, क्योंकि हर वीडियो में ये चीज़ बताता हूँ, ठीक। चलिए अब हम लोग आगे शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है, बिजली के बल्ब में फिलामेंट के निर्माण के लिए ट्रांजैक्शन का प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसका गलनांक बहुत ऊंचा होता है। जो फिलामेंट का फिलामेंट के निर्माण के लिए ट्रांजैक्शन का प्रयोग किया जाता है, इसका जो गलनांक होता है बहुत ऊंचा होता है, ठीक है। बिजली के बल्ब में फिलामेंट के निर्माण के लिए ट्रांजैक्शन का प्रयोग होता है क्योंकि इसका गलनांक बहुत ऊंचा होता है, बहुत अधिक होता है, ठीक। तो विकल्प आपका इसमें सी सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वैद्युत आवेश का एसआई मात्रक, वैद्युत आवेश का एसआई अंकक मतलब कि मात्रक कूलाम होता है। कूलाम आपका विकल्प ए आपका इसमें सही है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विद्युत दीर्घ दूरी तक उच्च वोल्टता, उच्च वोल्टता एसी में, एसी में पारंगत होता है, इसका कारण है, इसका कारण ऊर्जा की कम हानि होती है, ऊर्जा की कम हानि होती है। क्या है क्वेश्चन, एक बार फिर से देखते हैं। विद्युत दीर्घ दूरी तक उच्च वोल्टता एसी में पारंगत होता है, इसका क्या कारण है? इसका कारण यह है ऊर्जा की कम हानि होती है, ठीक है। विकल्प ए आपका इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। एसी परिपथों में एसी मीटर मापते हैं, एसी परिपथों में एसी मीटर मापते हैं आरएमएस मान से, आरएमएस मान से, आरएमएस मान से, ठीक है। आपका विकल्प ए इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बिजली के पंखे की गति, बिजली के पंखे की गति बढ़ाने के लिए प्रयुक्त साधन है रेगुलेटर, रेगुलेटर, ठीक है। रेगुलेटर के जरिए पंखे की स्पीड को बढ़ाया या घटाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सौर्य कोशिकाएं किसके सिद्धांत पर कार्य करती हैं? सौर्य कोशिकाएं किसके सिद्धांत पर कार्य करती हैं? तो सौर्य कोशिकाएं प्रकाश वैद्युत प्रभाव के सिद्धांत पर कार्य करती हैं। आपका विकल्प ए इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। उससे पहले चैनल पे अभी तक जो है नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बार जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिए जिससे और भी लोगों के पास वीडियो पहुंच जाए। और ये जो सीरीज चल रही है आपको प्ले, प्ले लिस्ट में ये सारे पार्ट के वीडियो जो है आपको ऐड करा दिए जाएंगे, वहाँ पे आप लोग देखिएगा। 500-600 का जो क्वेश्चन का सीरीज है ये सारे काफ़ी यूजफुल वीडियो है आपके लिए, तो ज़रूर से देखिएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन। हमारे घरेलू वैद्युत परिपथ में फ्यूज पिघल जाता है जब भारी वृद्धि होती है धारा में। जब धारा में भारी वृद्धि होती है तब वैद्युत परिपथ में फ्यूज पिघल जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश वैद्युत सेल बदलता है प्रकाश ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में। प्रकाश वैद्युत सेल बदलता है प्रकाश ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में। आपका विकल्प सी इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रत्यावर्ती धारा को दृष्टि धारा में बदला जाता है। प्रत्यावर्ती धारा को दृष्टि धारा में बदला जाता है दृष्टिकारी द्वारा, दृष्ट, दृष्ट, दृष्टकारी द्वारा बदला जाता है प्रत्यावर्ती धारा को दृष्टि धारा में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है वीडियो टेप का आविष्कार, वीडियो टेप का आविष्कार किसने किया था? चार्ल्स गिल्सबर्न ने, चार्ल्स गिल्सबर्न ने किया था। ठीक है, चार्ल्स गिल्सबर्न ने किया था। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है गैलो, गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर के द्वारा पता लगाया जाता है, धारा का पता लगाया जाता है गैल्वेनोमीटर द्वारा। ठीक है, गैल्वेनोमीटर द्वारा धारा का पता लगाया जाता है, ऊर्जा का नहीं, प्रतिरोध का नहीं, ताप का नहीं। ठीक है, धारा, आपका विकल्प डी इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है बाहुल मापी का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? बाहुल मापी का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? उपयुक्त सभी, वोल्ट, वोल्टता, धारा, प्रतिरोध, तीनों के लिए जो है किया जाता है बहुल, बहुल मापी का प्रयोग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है शुष्क सेल का एनोड किससे बना होता है? ग्रेफाइट का। ग्रेफाइट का शुष्क सेल का एनोड बना होता है। जो ये काला काला होता है सेलों में, आपने कभी देखा होगा, बैटरी फोड़ी होगी तो पतला सा वो ग्रेफाइट होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, उसी की बात हो रही है यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है सेमीकंडक्टर का एक उदाहरण बताइए। सेमीकंडक्टर का एक उदाहरण बताइए, उदाहरण बताइए।
जर्मेनियम, जर्मेनियम जो है सेमीकंडक्टर का उदाहरण है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है डायनो, डायनेमो एक यंत्र है जो यांत्रिक ऊर्जा को, यांत्रिकी ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलता है, मतलब कि वैद्युत ऊर्जा में बदलता है यांत्रिक ऊर्जा को, ठीक है, डायनेमो। ठीक, आपका विकल्प डी इसमें सही है। तो यहाँ पे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करें, कमेंट करें, लाइक करें और वीडियो को पसंद आने के साथ कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं कि नहीं। अगर कोई और भी टॉपिक आपको पढ़ना हो, ठीक है, तो आप ज़रूर कमेंट करिए, कोशिश ज़रूर रहेगी कि आपका टॉपिक पहले दिया जाए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.